नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सोन्या चोहान कालका से समालका की खबरों में आप सभी का स्वागत है रुख करते हैं खबरों के ओर करनाल के प्रेम नगर में आरिय समाज मंदर के तरफ से कारेकरम का आयुचिन किया गया जिसमें CM नाब सिंग सैनी और साथी करनाल से BJP लोगसभा प्रत्याशी मनुहर लाल ने शुरकत की और इस मौके पर CM नाब सैनी ने जनता से वोट के अपेल भी की और साथी केंद्र और प्रदेश सरकार के कारियों को गिनवाया और CM नाब सैनी ने कहा कि BJP प्रत्याशी को जनता का पूरा सहयोग बिल रहा हैं और इस मौके पर CM सैनी विरोधियों पर निशाना सादने से भी नहीं चुके और देश में देश के लोगों की सुष्ट है वो ठीक रहे वो भीमार्यों से दूर रहे योग के माध्यम से वो सादक के रूप में लोगों को सुष्ट करने का कारिया करते हैं आज ऐसे लोगों के बीच में मैं आया था और उन्होंने अपना पूरण समर्थन को कमल के फूल को दिया है, मोजी जी को दिया है, नहुरलाल जी को दिया है और हमें दिया है यहां से बड़े मातन के साथ पूरे देश में, पूरे प्रतेश में कमल का फूल खिले, इसके परिमार ने, विपक्ष कह रहा है, चार सो पार आ गई तो आप सविधान बदल देखिए, विपक्ष जूट का सहरा ले करके देश को भी गुमरा कर रहा है, और देश के लोगों को भी कमजोर करने का, उनका मौरल तोड़ने का काम, ये कॉंग्रस की आसे नहीं, ये लंबे समय से सब जब से देश अजाद हुआ है, कॉंग्रस उस सोच के उपर काम करती रही, कि लोगों को ग्रीब रखिये, लोगों को उनके हालात के उपर छोड़िये, और छोड़ करके उनको वोट बैंक के रूम में इस्तेमाल करिये, प्रांतु आज ये मोदी का भारत है, ये 21 सदी का भारत है, अब लोग कॉंग्रस के उस कच्चे चिट्थे को समझ चुके हैं, उनके नकाब को वो देख चुके हैं, कि इनकी जो सोच है, वो किस परकार की सोच है, वो इस देश के लोगों के विरुद सोच है, इस देश को कमजोर करने वाली सोच है, देश के अंदर स मस्यों का समधान करने वाली सोच नहीं है और जब इन बातों को लोग समझ चुके हैं तो अब कांगरस को नकार दिया है एक तरफा लोग आज नरेंदर मोदी जी के साथ खड़े हुए हैं लोगों को आज बड़ा विश्वात मोदी जी के प्रतिबंदा है कि मोदी जी जैसा इस देश को विश्व गुरु की तरफ ले जाने का मदीवश्वार परियार वर्भारी हैं कोंगरस के उन्होंने लेटर जारी किया है जो उनके विधायक हैं अगर नहीं आते एक्स विधायक नहीं आते तो फिर उनके खिलाफ कारवाई होगी तो इस भीतर घात का क्या फाय परिवारवाद के मों में फस गई है अगर देखें गांदी परिवार यहां पर हुड़ा परिवार के मों में फस गई है अगर देखें कि रोत के अंदर और भी पार्टी के स्थीनियर लोग होंगे जो चुनाव नड़ने के काबिल हैं परिवारवाद से नहीं सोचते तो प आपको बाज गया मंदाल छोड़का बेट्टे को फिसाई दिया अब बेट्टा फस गया लिगोविया रहेगा ये लोग देखते हैं ये परिवारवाद के मों में फसे हुए हैं इस बावदिया क्या करेगा प्रंतु कॉंग्रस का सुप्रसाफ हो जाएगा जेल में से जो फ्रस्टेशन उसके अंदर हो रही थी बरश्टा चार को लेकर के वो जेल में गया था सराब की बरश्टा चारी नीटी के अंदर जहां गोटाडा सराब के अंदर किया लोगों को शिक्षिया तो क्या देनी थी सराब की तरफ दकेलने का काम किया और उसमें से पैसे एंठने का काम किया और उस भरष्टा चार के अंदर जेल में चला गया जेल में गया तो भरष्टे से नोगी और बाहर आकर के अपनी महिला योग की जो माननी ये शेर में गही उसी को ही अपने घर में पीटने का काम किया ये महिलाओं का सम्मान नहीं अपमान करने का काम ये खेजरीवाल ने किया है ये तो बचरे उस समय के लिए आए के और इनकी शोस्ती भी कहीं न कहीं लूट पार्ट करके आठ लग जाए करनाल के रामदिला मदान में पाल गडरिया समाज की तरफ से राजनेती कच्रेतना सम्मिलन का अच्छन किया गया जिसमें हर्याणा के पूरवसियम और करनाल से लोग सभाप्रत्याशी मनोहरलाल ने शुर्कत की और रस्तुरान पूरवसियम मनोहरलाल ने जनता को संबोधत करते हुए कहा कि केंद्र और राज्य सरकार के कारियों को उन्होंने गिनवाया और साथी लोगों से वोट की भी अपील की साथी सीएम पूर्व सीएम मनोहरलाल ने कहा कि जिस तरहां अभे तक डबल एंजन के सरकार में कारिया हो रहे थे वैसे ही आगे भी प्रदेश और जनता के लिए कारिया जारी रहेंगे सुझेश मार्श चुछ प्रदेश कम चाहिए ठील सांज्या च। आपको निधे तरह हो आपको सुझेश में कारिया है देकर दाद में आपको आदा करता हूं कि और एस ओड़मी तरफे पुरी मनता न श्रयाष पिर कि आपको सूझेश पिश्ग करते हूं जबहें दूस्ता है, फिरुटा करता है, पूस्ता कौस्ता मस्ता है, कुछला ऐसका है, लूदा करता है, युदे झालगी के है बूर्डा करता है. चले फिलाल वापत तुछला एक छोटे सा ब्रेक का ब्रेक के बाद चुल्ड हासर हूंगे किसानों को जारी रहेगी 6,000 रुपे की संमान निथी ये है मोदी की गारंटी हमारे जमाने में बेटी जनमें तो मातम हुता था पर हमारे समय तो हडयाना में बेटी बचाने वाला है उसे पढ़ाने वाला है उसकी दिन रात रच्छा करने वाला है और तो और उसका व्या करवाने वाला तक बैठा है नसीब आली हो सब तुम्हें बोट के बदले मोदी मिला तारीफ ही करती रहोगी या जाकर बोट भी डालोगी मोदी को जा रहे हैं दादी जा रहे हैं अरे मुझे भी तो लेचर कमल का बटन दबाए भाजवा को जितान है माम है लुप आ किन डाउनलोड आ सांग रेली फास्ट आई किन मेक डो सास फास्टर मस्ट बे जोकिंग बस त्री इजी स्टेप्स मिक्स विप वाटर, स्प्रेट बाटर, प्राई आ आ आ गाना डाउनलोड हुआ नई पर तब तब मैं इडली बना दी हूँ हम नहीं बनाया किट से भारत को ग्लोबल मैनिफाक्चरिंग हब बनाएंगे जिससे युवाओं को रोजगार के नए अवसर मिलेंगे यह है मोदी की गारेंटी यमना नगर में कुरुक्षेदर से बिज़ुपी परत्याशी नवीन जिंदल और अमबाला से बिज़ुपी परत्याशी बंतु कटारिया के समर्थन में आज़ुत सभा में बोलते हुए स्रीयम धामी ने कहा कि प्रधानमंत्रि नरेंद्र मोदी के नेत्रित में भारत दुनिया में गिज़ुपी अस्थान से पाच्वपी अस्थान पर आचुका है पूरी दुमिया के पचास से भी ज़्यादा देशों के लोगों ने वहाँ पर आकर अपना इंवेस्टमेंट करने अपना उड्योग लगाने के लिए हमारे सामने प्रस्तावतिये हैं इसमें से 81,000 करोड़ी आज उसमें से ग्रांडिंग शुरू हो गई है बड़े-बड़े के अउसर भी उनके लिए निकलेंगे भाईयो बैनों ये किसी से छुपा हुआ नहीं है किस प्रकार कॉंग्रेस और उस जैसे ही परिवारवाद की राजीती करने वाले दलों ने साथ साल तक देश की जन्ता की गाड़ी कमाई को केवल आपकेवल मुटने का काम किया है यह जार चौजर के पहले साइद ऐसा कोई दिन मुझरता होगा जिस दिन कोई घपला और गोटाला ना होता हो आज मुदी जी की सरकार जीरो टोल्रेंस की नीती की वज़े से ये परि सब्सक्राइब करता हूं मंदन करता हूं स्वागत करता हूं आप की परिके के मुटाल नहीं आपका कुछल में तित हो आपकी उंदर और विवस्ती अनुचाशन के कारण और आपकी विवार्शुचलता के कारण और प्रमाज के सभी लोगों के पार विचले स्वागत पर संब्द होने के कारण आपने जो 18 माई को देश के प्रधान मंत्री नरींद्र मूदी अंबाला में होने वाली एक विशाल रैली को संबोधित करेंगे और इस दुरान उनके साथ हरियाना मुख्य मंत्री संबेत कई मंत्री मौजूद रहेंगे और पी ए मोंदे अंबाला शहर स्थित पुलस लाइन ग्राउंड में पहुंचेंगे रैली को लेकर तैयारिया युद स्तर पर जारी हैं जिसे लेकर राज्यमत्री असेम गोयल बेज़पिस जलाध्यक्ष मंदी पराणा ने रैली स्थल का दौरा करते हुए सभी व्यवस्थाओं का जायजा लिया और इस दुरान कार्यकरताओं के मचंग लेकर व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने के भी निर्देश दिये गए देखे बेबस्ताओं के नाते पैठे क्ली है और एक अमबारा के लिए मैं समस्का हूँ हर कार्य करता के लिए जो देश को फ्यार करता है जो भरतेन्ता पार्टी के विचार को प्यार करता है उसके लिए तो बहुत प्रव की बात ही है लेकिन पूरी लोकसभा के अंदर भी और मैं मानता हूं कि जो माने मुदी जी को पसंद करने वाड़े साथी हैं लोग हैं आम जन हैं मेरे पर इतने फोन लोगों के एक वार भानमंत्री जी को सुननेगा तिना चाव है और अमबाला शहर परसों शाक्षी रनेगा उनके आगमन का और उनके विचार हम सरों लोग यहां सुनेगे बहुत उत्तार हर्याणा की राज्यसबा सांसद कार्टी के शर्मा बार एसोचेशन के कारेकरम में पहुँचे और अस मौके पर अमबाला संसदीय श्वेतर से विचुपी प्रत्याशी बंतो कटारिया और यम्नानगर के वतायक घंचाम दास आरोडा भी कारेकरम में पहुँचे और इस दोरान अपने संबोधन में राज्यसबा सांसद कार्टी के शर्मा ने कहा कि विचुपी के पास प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की कारेंटी है साल में देश के परधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इतने काम किये हैं और अंबाला की जनता क्या पूरे विचुपी जनता देश के परधान मंत्री को तीसरी बारी परधान मंत्री बनाना चाहती है और अंबाले की जनता रतलाल कटारिया जी को भी सर्धान जली देना इसलिए 25 तारीक को एक एक पोट कमल के फूल पर ड़लेगी और जो नरेंदर मोदी जी का नाराया के अपकी बार 400 पार उसमें एक कमल अमवाले को होगा और आप सब पतरकार भाईयों का भी उसमें असीरवाद होगा आप सब का समर्थन होगा आप सब का प्यार हो देश को को देश की जंता पर विश्वास है और देश की जंता को उन पर विश्वास है तो मुझे इस पे कोई भी कहने में संशे नहीं है कि देश ने मन बना लिया है कि इस बार प्रचंड बहुमत से 400 से जादा सीटे बारतिय जंता पार्टी और एंडिये को आएंगी और नरेंदर सिंग हुड़ा और आज मंडी में आजूत रैली में पहुंचे और इस दोरान उन्हों ने कहा कि कुरुक्षित्र लोकसभा का चुनाओ हर्याना विधान सभा का रास्ता निर्धरत करेगा दस सालों में बरोजगारी वैपार में हर्याना नंबर वन बना सविधान बच्रान पार्ट्र के नेता भी मौचूद रहे और भारी संख्या में उम्रे जन सालाब से हुड़ा ने गठपंदर प्रत्याशी शुशिल गुपता को भारी मतों से विजवाई बनाने की अपील की प्रत्र के लिए यूवाओं के लिए महीना के लिए गरीबादियों के लिए सारे प्रदाब की है इसके इलावा आज के अंदर प्रत्र कार्दी तीस लाख नौकरिया वादी है तो तीस लाख नौकरिया हम एक साल के अंदर नौकरिया हम एक साल के लिए यमना नगर में बार एस्सोशेशन के तरफ से आजुत कारेकरब में हरियाना के पूर्व मुखे मंत्री भूपेंदर सिंग हुड़ा पहुचे इस दोरान उन्होंने हरियाना में हालात खराब हो चुके हैं ये कहा और साथ ही स्कूलों में मास्टर नहीं है अस्पतालों में डॉक्टर नहीं हरियाना में दो लाग से अधिक पद खाली है और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि नए वकीलों को कई तरह के दिक्कत है वकीलों की समस्याओं के समधान के लिए कई योजनाएं हमारे सरकार ने बनाई थी जिसे वर्तमान सरकार ने समाप्त कर दिया है और ये हरियाना में 36 विरादरी के लोग उनके साथ हैं और पूरे प्रदेश में लहर कॉंग्रेस के पक्ष में चल रही है ये वे आप क्यों से युँँ पप्रिवी ते हुँ वखिर हूं हूं और जो हमारे वीद्वान है वरणी इसकी आपना भी बात कुनिए ये भी वकील है इसके पदा जीव वकील थे वह अच्छे वमीद्वार है वाल इस बात कहें तुब आप सब ख़ड़े लिए आप समसि चलिए फिलाल वक्तो चलाएक छोटा से ब्रेका ब्रेक के बाद जुरल्द हादर हूंगे बेटा ना भिजली ना भीमा हम किसानों को तो धुखा ही मिला वोट के बड़े और पापा आपको बिचौ लिए पर हमें तो मिला है मोदी बस एक वोट दिया था अपने हर्याना में फसल का पैसा और किसान सम्मान निदी सीधा खाते में आ जाती है सबसे ज़्यादा फसलों पर मिलती है खाग बीच की कभी कभी नहीं होती सिर्फ तारीफ ही नहीं वोट भी दो बच्चो तभी तो आईगी मोदी सरकार कमल का बटन नबाँ भाजपाको जितान है माम है लुप आई कि डाउनलोड असांग रेली फास्ट आई किन मेग दो सास पास्ट मस्ट बे जोकिंग बस त्री इजी स्टेप्स मिक्स वाटर स्प्रेट बाटर फ्राइग आँ आँ गाना डाउनलोड हुआ नहीं पर तब कब मैं इडली बनाती हूँ हमने बनाया किसी जारी रहेगी रश्टाचार के खिलाब जीरो टॉलरंस की नीती ये है मोदी की गारंटी इल्निक बाद मोदी सरेका पूर्व पंचायत मंत्री दिवेंदर सिंग बबली का बयान सामने आये जिसमें उन्होंने दुशन चुटाला पर निक्षाना साधा और कहा कि 11 साल से लोगों के सेवा कर रहा हूँ पहला चुनाओ मैंने निर्दलिय लड़ा और साथ ही उसके बाद कॉंग्रेस पार्टी में मैंने काम किया वहीं दुशन चुटाला ने हमें पार्टी में जोडने का काम किया और साथ ही कोई दो राए नहीं है इसमें और दुशन चुटाला कहते हैं कि हमने वधायक बनाया हमारे जैसे लोगों का साथ वो नहीं जोडते तो शायद वो डिप्टे सीम नहीं बन पाते ये बात भी पूरिवर डिप्टे सीम को याद रखनी चाहिए थी और साथ ही उन्होंने कहा कि किसी भी पार्टी में लोकतांतर तरीके से काम होना चाहिए और कुछ चार पांच नवरतन टाइप लोग हैं जिनको ऐसा घेर लिया कि फिर किसी और कोई पास नहीं आने दिया देखिए का मैं दोशन जी को कहाना चाहूंगा जो हम एसेट से एक किसम से 11 साल की एक किसम से से सेवा और तपस्या एक सेवादार के रूप में हमने अटर्पनिटर वणा के जिनता का को हमने हमें सोभाग्या प्राफ्ट हुआ कि उनकी सेवा करने का सोभाग्या जो हमारी परिवारी करमप्रा थी कप्तान साब ने जो हमें संसकार दिय थे उसको आगे बढ़ाने का काम किया था अब सब कोई पता है उसके बाद कांगर्स पार्टियूम ने काम किया वहां जो हाला चुनाओ के दोरान बने उसके बाद जुसंधी ने हमें सब को अपने साथ जोड़ने का काम किये इसमें को दोराई नहीं अगली खबर सौनीपत से है जहां मुर्थल रोड से तेक डेंटल क्लिनिक में इसे का कौन फ्रेशर फटने से भिशण आग लग गई और साथ ही आग इतनी भयानत थी कि देखते ही देखते पूरा क्लिनिक के जलकर राख हो गया गर्टना की सूचना बलते ही मौके पर दमकल विभाग के करणचारी पहुँचे और कड़ी मश्रक्कत के बाद आग पर काम उपा लिया गया तस्वीरें सोनीपत से हैं जहां पर एक क्लिनिक वे एसी का कॉंप्रेसर जलने से भिशण आग लग गई और आग इतनी भयानत थी कि आजपास के इलाके में हड़कंप मच गया आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि आग ने भयानक रूप ले लिया और आजपास के पूरे इलाके में हड़कंप मच गया वह इदमकल विभाग ने कड़ी मश्रक्कत के बाद आग पर काबुपा लिया सोनी पत की तस्वीरें हैं तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से क्लीनिक जल कर राख हो गया बता दे कि डेंटल क्लीनिक में भिशन आग लग गई एसी का कंप्रेशर हटने से ये हाथसा हुआ फिलाल इस बुलेटिन में इतना हैं जागा खबरों के लिए बनी रहे हमारे साथ अबस्कार